Hello everyone, welcome to our YouTube channel Jklatestinfo। तो यहाँ पर आज हम फिर से JKSSB की बात करें, साइंस का पोर्शन स्टार्ट कर रहे हैं जो कि आपके कई सारे एग्जाम में काम आने वाला है। सिर्फ JKSSB नहीं, और भी कई सारे एग्जाम में काम आने वाला है। JKSSB का जैसे हम सब इंस्पेक्टर की बात करें, अकाउंट असिस्टेंट की बात करें, इन एग्जाम में तो क्लियरली मेंशन किया गया ये वाला टॉपिक। तो हम स्टार्ट करते हैं। आज हम साइंस में बायो से स्टार्ट कर रहे हैं, जहाँ पर हमारा आज का पहला टॉपिक जो रहने वाला है वो हमारा ब्लड रहने वाला है। ह्यूमन ब्लड की बात करें और Circulatory System, ये हम आज की वीडियो में कवर करेंगे, जो आपको बताता जाऊंगा। स्क्रीन में आपकी इमेजेस भी आते जाएंगे, आपने प्रैक्टिकल होकर समझना है। सिर्फ ऐसा नहीं कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको वैसे भी एक जनरल अवेयरनेस है, जीके जनरल नॉलेज मान के चल सकते हो अपनी बॉडी के बारे में, आपको पता होना चाहिए। तो स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो। सबसे पहले हम ब्लड की बात करते हैं, ह्यूमन ब्लड की बात करें। पाँच से छः लीटर तक एक एवरेज ह्यूमन बीइंग की बात करें, पाँच से छः लीटर तक ब्लड उनकी बॉडी में रहता है, एवरेज ह्यूमन बीइंग की बात करेंगे। और ब्लड का पीएच कितना रहता है, सेवन पॉइंट थ्री, सेवन पॉइंट फोर, इसके करीब करीब जो है वो ह्यूमन ब्लड का पीएच रहता है। अब हम चलते हैं आगे, कुछ फैक्ट्स थे, आगे स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ह्यूमन ब्लड की बात करें, दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, एक होता है प्लाज्मा, एक होता है ब्लड कार्पुसल्स, जिन्हें कभी-कभी ब्लड सेल्स भी कहा जाता है। ह्यूमन ब्लड क्या है, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक हमारे पास प्लाज्मा हो गया, एक हमारे पास ब्लड कार्पुसल्स हो गए। अगर हम पहले प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा में क्या रहता है, जो पूरा ब्लड है ना, जितना भी ब्लड है उसमें जो सिक्सटी परसेंट होता है, पूरे ब्लड का सिक्सटी परसेंट क्या होता है, वो सिर्फ प्लाज्मा ही होता है। और प्लाज्मा की बात करें थोड़ा लिक्विड टाइप का रहता है। क्लियर हो गया। सिक्सटी परसेंट के भी फिफ्टी फाइव परसेंट लिखा होगा तो एवरेज सिक्सटी परसेंट मान के चलो, जितना भी ब्लड है उसमें सिक्सटी परसेंट प्लाज्मा रहता है और फोर्टी परसेंट क्या हो गया, ब्लड कार्पुसल्स हो गए। ठीक है, स्टोरी की तरह समझ लें। ठीक है, अगर हम ये ब्लड प्लाज्मा की बात करें, इस प्लाज्मा में सिर्फ प्लाज्मा की बात करें, इसमें नाइन्टी परसेंट तो वाटर होता है तभी लिक्विड होता है, सात परसेंट प्रोटीन होते हैं, बाकी कुछ अमाउंट में जैसे ग्लूकोज वगैरह इस तरह की और भी चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलती हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हमारे यहाँ पे ब्लड कार्पुसल्स, वो जो फोर्टी परसेंट आता है ब्लड का, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। प्लाज्मा की बात करें, फूड हो गया, एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट्स हो गए, इनको ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। ब्लड कार्पुसल्स की बात करें, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक हमारे पास आरबीसी आ गए, एक हमारे पास WBC, red blood cells, white blood cells और ब्लड प्लेटलेट्स। क्लियर हो गया। हमारे ब्लड की बात करें, दो पार्ट्स में डिवाइड, एक प्लाज्मा होते हैं, एक ब्लड कॉर्पुसल्स होते हैं। अगर हम प्लाज्मा की बात करते हैं वो तो क्लियर हो गया। अगर ब्लड कॉर्पुसल्स की बात करें, ये भी तीन पार्ट्स में डिवाइड है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और blood platelets. One by one हमने, हमने इन तीनों की स्टडी करनी है। सबसे पहले जब हम आरबीसी की बात करते हैं, यानी कि रेड ब्लड कार्पुसल्स बोलो या फिर रेड ब्लड सेल्स बोलो, इनका एक नाम और होता है, वो होता है अर्थोसाइट्स। अर्थोसाइट्स किसका नाम है, रेड ब्लड सेल्स का एक और नाम होता है। इतना क्लियर हो गया। आगे बात करते हैं इनका लाइफ स्पैन कितना रहता है। रेड ब्लड सेल्स की बात करें, इनका लाइफ स्पैन जो इनका ज़िंदगी है वो बीस से लेके एक सौ बीस दिन तक रहती है, फिर ये दोबारा बनते हैं, मतलब समझ गए। लेकिन जो एक बार रेड ब्लड सेल्स बन गए ना, उनका लाइफ स्पैन कितना रहता है, बीस से लेके एक सौ बीस दिन तक इनकी ज़िंदगी रहती है। बनते कहाँ पर है ये, रेड बोन मैरो में बनते हैं। और लीवर जो है उसे ग्रेव कहा जाता है, मतलब रेड ब्लड सेल्स जो है वो लीवर में जाके ख़त्म हो जाते हैं, इसीलिए लीवर को क्या कहा जाता है? ग्रेव ऑफ आरबीसी, कब्र कह सकते हो। आरबीसी कौन सी है? वो लीवर है। काम क्या करते हैं red blood cells? Red blood cells जो है वो ऑक्सीजन होगी, हमारी बॉडी में जो भी ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह है, उसे एक जगह से दूसरी जगह कौन ले जा रहे हैं? वो रेड ब्लड कार्पोसल्स यानी कि आरबीसी ही ले जा रहे हैं। क्लियर हो गया? ऑक्सीजन CO2 कौन कैरी कर रहे हैं हमारी बॉडी में? वो आरबीसी कैरी कर रहे हैं। ये सब कुछ आ रहा है किसके अंडर है? ह्यूमन ब्लड के अंडर आ रहा है। यानी कि ब्लड क्या है, आपको पूरी बॉडी में कुछ भी पहुंचाना है तो पूरी बॉडी में ब्लड ही फ्लो कर रहा है ना, चाहे ऑक्सीजन होगी, CO2 के खाना वगैरह हो गया, वो सब कुछ कौन ले जा रहा है, हर पार्ट तक कौन पहुंचा रहा है? वो ब्लड ही पहुंचा रहा है। इसलिए हमने सबसे पहले ब्लड से स्टार्ट किया है। आगे चलते हैं, इसका अगर हम नॉर्मल काउंट की बात करें, चार से पाँच मिलियन रहते हैं। ये एक क्यूबिक लीटर में बात करें, या सिंपल नॉर्मल काउंट याद रखना, चार से पाँच मिलियन जो है वो नॉर्मल काउंट रहता है आरबीसीज का। और इसको मेजर किससे करते हैं? इसको मेजर करते हैं हेमोसाइटोमीटर से। किसको? जो नॉर्मल काउंट रहता है आरबीसीज का, हम उसको हेमोसाइटोमीटर से मेजर करते हैं। ये हमारे पास कहानी थी आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कॉर्पसल्स की। आगे हम बात करते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स बोलो या फिर व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स बोलो, उनकी बात करते हैं। इनका एक नाम और रहता है, इनका दूसरा नाम क्या होता है? इनको हम बोलते हैं ल्यूकोसाइट्स। आरबीसी की बात करें उसको हम बोलते हैं अर्थोसाइट्स। डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स की बात करें इसे हम कहते हैं ल्यूकोसाइट्स। इतना क्लियर हो गया होगा। इनकी ज़िंदगी कितनी रहती है? थर्टीन से ट्वेंटी डेज तक का इनका लाइफ स्पैन रहता है। ये क्या काम करते हैं? हमारी बॉडी को डिजीज से प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं, मतलब बचाते हैं, हमारी बॉडी को सेफ रखते हैं। वो कौन होते हैं? वो डब्ल्यू बी सीज होते हैं। इनका काउंट कितना रहता है? चार हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार तक का नॉर्मल काउंट रहता है। पूरी बॉडी में नहीं, छोटा सा अगर मैं क्यूबिक लीटर मिलीलीटर की बात करें उसमें जो है चार हज़ार से ग्यारह हज़ार तक इनका काउंट रहता है, इतनी क्वान्टिटी रहती है। आगे थर्ड पार्ट हमारे पास ब्लड प्लेटलेट्स। ब्लड प्लेटलेट्स की बात करें इसे थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। तीनों का अलग अलग नाम भी था, अर्थोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स और ब्लड प्लेटलेट्स की बात करें तो थ्रोम्बोसाइट्स भी कहा जाता है। ये सिर्फ ब्लड प्लेटलेट्स की बात करें ना, ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स में या फिर बाकी मैमल्स में होता है, बाकी एक और किसी में देखने को नहीं मिलता। ब्लड प्लेटलेट्स की बात करेंगे, इनमें न्यूक्लियस भी नहीं होता है, बाकी में न्यूक्लियस टाइम में न्यूक्लियस भी नहीं रहता है। लाइफ स्पैन की ज़िंदगी कितनी रहती है? आठ से लेकर नौ दिन तक इनकी ज़िंदगी रहती है। और नॉर्मल काउंट कितना रहता है? डेढ़ लाख से लेकर साढ़े चार लाख तक का नॉर्मल काउंट रहता है। किसका? हम ब्लड प्लेटलेट्स की बात करें। और जब इंसान को डेंगू फीवर होता है ना, डेंगू के टाइम पे वो काउंट होता है ना, वो ये एक नंबर कम होता है। ये नंबर कम नहीं होना चाहिए। डेंगू फीवर में क्या होता है, ये नंबर कम होना स्टार्ट हो जाता है। इतना क्लियर हो गया। ये थे हमारे पास ब्लड प्लेटलेट्स। और काम किसमें करते हैं? ब्लड क्लॉट में ये काम आते हैं। देखो कई बार होता है आपकी बॉडी में जख्म वगैरह हो गया ना, खून वहाँ से निकल रहा है तो फिर क्लॉट बन जाता है ना, थोड़ा सा जख्म बन जाता है, वो कौन बनाते हैं? वो ब्लड प्लेटलेट्स ही बनाते हैं। अगर ये ना होता तो आपको खून जो फ्लो कर रहा तो बाहर निकल रहा होता, उसे रोकने वाला कोई नहीं था। तो ये ब्लड प्लेटलेट्स ही जो क्लॉटिंग का काम करते हैं। ये सब कुछ समझ आ गया, ब्लड क्या है, किस किस से बना है, उनको क्या क्या काम होता है, वो सब कुछ आपको क्लियर किया मैंने।
आगे चलते हैं। अब हीमोग्लोबिन, आप जब ब्लड ग्रुप टेस्ट करवाते हो, फिर ब्लड चेक करवाते हो अपनी बॉडी को, वो आप क्या करवाते हो, हेमोग्लोबिन चेक करवाते हो। तो हेमोग्लोबिन कंटेंट की बात करें, एक एवरेज एडल्ट मेल की बात करें, साढ़े तेरह से साढ़े सत्रह ग्राम होना चाहिए, तो हम बोलेंगे हाँ वो सेफ है, वो बेटर है, ओके है। साढ़े तेरह से लेकर साढ़े सत्रह ग्राम किसमें, हंड्रेड एम एल ब्लड में अगर है तो हम बोलेंगे हाँ उसका जो ब्लड ग्रुप है वो ठीक है, वो बंदा मतलब ओके है, हेल्दी है बंदा वो वाला। आगे बात करते हैं जो हेमो है ना, इसमें हेमो आयरन होता है और ग्लोबिन एक प्रोटीन होता है। ये जो हेमो है आयरन है, इसी के कारण आयरन है तो उसका मतलब क्या हुआ, जो हमारा ब्लड है वो रेड कलर का रहने वाला है। तो रेड, हमारे ब्लड का रेड कलर क्यों होता है, इस हेमे के कारण ही होता है, जो कि आयरन वाला कंपाउंड हो गया। क्लियर हो गया। और आपको बताना चाहूँगा, हमारे एक नया यूट्यूब चैनल बना है पॉजिटिव वाइब्स के नाम से, positive V I B E double S vibes के वहाँ पे स्पेलिंग लिखे हुए हैं, आप जाके सर्च कीजिए। J K S S B class four पर हम एक वीडियो बना चुके हैं, ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को शेयर भी करना। आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जाके अभी जाके विजिट कर लेना वीडियो देखने के बाद, या अभी भी विजिट कर सकते हो। ये तो हो गया बेसिक बेसिक फंडा ब्लड्स के बारे में आपको बताया कि ब्लड क्या होता है, किस किस तरह से बना हुआ है। आगे हम चलते हैं, यहाँ पे ब्लड ग्रुप की हम बात कर रहे थे ना, ब्लड ग्रुप के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसने की थी, लैंडस्टीनर ने जो है ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी की थी। अब यहाँ पे बात करें, किसी का ब्लड ग्रुप ए होता है, किसी का बी, किसी का ए बी, किसी का ओ वगैरह रहता है। ये सब क्यों होता है, ये सब कुछ ग्लाइकोप्रोटीन के कारण होता है। ग्लाइकोप्रोटीन के कारण क्या होता है, ब्लड ग्रुप में वेरिएशंस आती हैं। और ग्लाइकोप्रोटीन की बात करें इसे एंटीजन भी कह सकते हैं, ठीक है। जिस तरह से ग्लाइकोप्रोटीन एक एंटीजन है, उस तरह से एक एंटीबॉडी भी बॉडी में बनती है, उसके अगेंस्ट होती है, ठीक है। तो एंटीजन हो गया जो ब्लड ग्रुप वगैरह अपना, उसके अगेंस्ट जो बॉडी बन रही है उसे एंटीबॉडी कहते हैं। अब यहाँ पर दो बातें ध्यान रखना, यूनिवर्सल डोनर कौन सा ब्लड ग्रुप है जो किसी को भी डोनेट कर सकता है, वो ओ है। और यूनिवर्सल रिसेप्टर कौन सा है, वो ए बी, मतलब ए बी किसी से भी ब्लड ले सकता है और ओ जो है किसी को भी डोनेट कर सकते हैं। आपके सामने चार्ट आ रहा है, उसको ध्यान से समझना। ये ब्लड ग्रुप ओ है, ये ए, ये बी, फिर ए बी। अगर ब्लड ग्रुप ओ की बात करें तो इसमें किसी भी तरह का एंटीजन नहीं होता। अगर ब्लड ग्रुप ए की बात करेंगे, इसमें एंटीजन ए होता है, मतलब ये वाला एंटीजन ग्लाइकोप्रोटीन की बात करें। अगर किसी का ब्लड ग्रुप बी है उसमें एंटीजन भी बी है। अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है तो उसमें एंटीजन ए भी है, एंटीजन बी भी है। ये एंटीजन का फंडा क्लियर हो गया। अब एक एंटीबॉडीज के अगेंस्ट में भी बनती है, बताया था ना, जिसका ब्लड ग्रुप ओ है उसमें एंटीबॉडी ए और बी बनेगी, जिसका ब्लड ग्रुप ए है उसमें एंटीबॉडी बी बन जाएगी, जिसका ब्लड ग्रुप बी है उसमें एंटीबॉडी ए बन जाएगी, जिसका ब्लड ग्रुप ए बी है उसमें किसी भी तरह की एंटीबॉडी नहीं बनेगी। एक बार खुद इसको ध्यान से समझना, एनालिसिस करना, सब कुछ क्लियर होता जाएगा। अब जो ओ वाला, जिस, जिस बंदे का ब्लड ग्रुप ओ है ना, वो ओ ए बी ए बी सबको डोनेट कर सकता है, इसलिए हम ओ ब्लड ग्रुप को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल डोनर, किसको भी डोनेट कर सकते हैं। जिसका ब्लड ग्रुप ए है वो किसको डोनेट कर सकता है, ए वाले को और ए बी वाले को। जिसका ब्लड ग्रुप बी है वो बी वाले को और ए बी वाले को अपना खून डोनेट कर सकता है। जिसका ब्लड ग्रुप ए बी है वो सिर्फ ए बी वाले को ही ब्लड ग्रुप डोनेट कर सकते हैं। इतना क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं जो ब्लड ग्रुप ओ है ना, अगर उसको खून लेना है, किसी से ब्लड लेना रिसीव करना है, तो उस बंदे का ब्लड ग्रुप भी ओ होना चाहिए। अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है ना, वो किससे खून ले सकता है, जिसका ब्लड ग्रुप ओ होगा या फिर ए होगा।
किसी का ब्लड ग्रुप बी है ना, वो किससे खून ले सकता है, या तो ओ से या तो बी से। अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है तो वो किससे खून ले सकता है, वो किसी से भी ले सकता है। इसीलिए जो ब्लड ग्रुप ए बी है उसको यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है, ये किसी से भी खून ले सकते हैं। इतना फंडा क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। ये बेसिक था ब्लड के बारे में और ब्लड ग्रुप के बारे में, उम्मीद आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा। आगे हम यहाँ पर बात करते हैं ह्यूमन हार्ट की, क्योंकि हम Circulatory System पढ़ने जा रहे हैं। Circulatory System मतलब क्या हुआ, हमारी बॉडी में ब्लड की मूवमेंट कैसे हो रही है वो सब कुछ पढ़ने जा रहे हैं। Circulatory System की बात करें, हम भले हार्ट की बात करें, हार्ट हमारी बॉडी में है क्या, पंपिंग ऑर्गन है। आपको पूरे ब्लड को पूरी बॉडी में फ्लो करना है, टांगों से लेकर हाथों तक हेड तक फ्लो करना ना, अपने आप तो नीचे से ऊपर आएगा नहीं, उसको पंप करना पड़ेगा, प्रेशर बनाना पड़ेगा। वो काम कौन कर रहा है, वो ह्यूमन हार्ट करता है, इसलिए हार्ट को हम पंपिंग ऑर्गन भी कहते हैं। इतना क्लियर हो गया। ह्यूमन हार्ट की बात करें कितना साइज रहता है, एक फिस्ट मुट्ठी बंद कर लो जितना इसका साइज होता है ना उतना ही ह्यूमन हार्ट का साइज होता है। बट अगर वेट की बात करें, मास की बात करें तो 280 से लेकर 330 ग्राम तक वो वेरी करता है। बिल्कुल ही हल्का सा आपको स्क्रीन में देखने को भी मिल रहा होगा। ये उसका लोकेशन क्या होती है, स्टर्नम आपका रिब्स होती है ना, वो हड्डियों का ढांचा जो होता है, रिब्स जो बनी होती है यहाँ पे, उसके सेंटर में जो हड्डी होती है स्टर्नम वाली, उसके बैक साइड में होता है हमारा ह्यूमन हार्ट की बात करें, उसकी लोकेशन के बारे में बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो ह्यूमन हार्ट की बात करें, आपको स्क्रीन में दिख भी रहा होगा, ह्यूमन हार्ट जो वो चार चैम्बर यानी कि चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। इसको थोड़ा सा ना मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की ट्राई करता हूँ मैं। यहाँ पे ह्यूमन हार्ट की बात करते हैं। हमारा ह्यूमन हार्ट, अगर ह्यूमन बीइंग की बात करें, चार चैम्बर वाला है, दो अपर चैम्बर होते हैं, दो लोअर चैम्बर होते हैं। आपके स्क्रीन में भी है, मैं आपको छोटी सी इमेज बना के कोशिश करता हूँ समझाने का। देखो अपर चैम्बर भी दो हैं, मतलब दो पार्ट्स अपर हैं हमारे ह्यूमन हार्ट के, दो पार्ट्स नीचे, मतलब ह्यूमन हार्ट जो चार पार्ट में डिवाइड है। ऐसी डायग्राम बिल्कुल भी नहीं होती है, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि दो पार्ट, दो चैम्बर ऊपर की तरफ बनाए हुए हैं, दो चैम्बर नीचे की तरफ बने होते हैं। ऊपर वाले कौन से होते हैं, एक राइट एट्रियम, देखो ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा राइट एट्रियम, फिर लेफ्ट एट्रियम, नीचे की तरफ क्या हो जाएगा वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, समझ गए हो। दो अपर चैम्बर, दो लोअर चैम्बर। जो अपर वाला चैम्बर है वो एट्रियम है, लोअर वाला चैम्बर कौन सा हो गया वेंट्रिकल हो गया। Right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, ये आपको समझ आ रहा होगा। अब ब्लड की मूवमेंट कैसे होती है वो भी देख लो। सबसे पहली बात तो ये है कि जो हमारी बॉडी में ब्लड है वो प्योर भी होता है, इम्प्योर भी होता है। प्योर ब्लड का मतलब क्या है, प्योर ब्लड को ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कहा जाता है। जो प्योर ब्लड है उसे ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहा जाता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब क्या हुआ, उस ब्लड में ऑक्सीजन है। अगर ब्लड में ऑक्सीजन है तो ब्लड जो है वो प्योर है। अगर ब्लड में ऑक्सीजन नहीं है तो सी ओ टू है, इसका मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, इसका मतलब क्या है, वो ब्लड जो है इम्प्योर है। और इम्प्योर ब्लड को डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कहा जाता है। इतने भी आपको समझ आ गया होगा। ये क्लियर हो, ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझो हमारी बॉडी में हो रहा क्या है, हमारी बॉडी में जब मान के चलो कि कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह आ गई है ब्लड वगैरह में, क्योंकि हमारी बॉडी में ब्लड हर जगह जा रहा है, ठीक है। उसने कहीं से क्या कर लिया, हर पार्ट से जो है उसने, अ, जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह रिसीव कर ली। अब वो रिसीव करने के बाद जब ब्लड में सी ओ टू आ गया, वो इम्प्योर ब्लड आ गया है। इम्प्योर ब्लड पहले कहाँ एंट्री करता है, राइट एट्रियम में, इस पोर्शन में जो इम्प्योर ब्लड पहले एंट्री करता है राइट एट्रियम में आता कहाँ से? इन्फीरियर वेना कावा जो है आपको दिख भी रहा होगा, इन्फीरियर वेना कावा से एंट्री करता है कहाँ पे? राइट एट्रियम में जो ब्लड है वो एंट्री करता है। और कौन सा ब्लड है? इम्प्योर ब्लड है। राइट एट्रियम से कहाँ जा रहा है? नीचे की तरफ, मतलब राइट वेंट्रिकल की तरफ जा रहा है। ये डायग्राम से आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, ऐसे डायग्राम बिल्कुल नहीं होती है। राइट एट्रियम से कहाँ पर आया? राइट वेंट्रिकल से अभी आया। राइट वेंट्रिकल के बाद कहाँ जाता है वो ब्लड? हमारा लंग्स वाले सेक्शन में जाता है। लंग्स वाले सेक्शन में कौन सा ब्लड गया अभी तक? यहाँ से इम्प्योर ब्लड गया जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स है। अब लंग्स में अगर हम सांस वगैरह ले रहे हैं ना, ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं, वो ऑक्सीजन भी कहाँ पे जा रही है? वो ऑक्सीजन जो है वो लंग्स में जा रही है। अब ये जो ब्लड इम्प्योर ब्लड था वो लंग्स में जा रहा है और लंग्स में ऑक्सीजन भी आ रही है, इसका मतलब क्या हुआ? अब यहाँ पर ब्लड में ऑक्सीजन मिक्स होने जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ? ब्लड जो है पे प्योर होने जा रहा है। तो लंग्स क्या काम कर रहे हैं? ब्लड को प्योरीफाई करने का काम कर रहे हैं। और यहाँ पे गैसेस का एक्सचेंज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर एक्सहेल कर रहे हैं, ऑक्सीजन इनहेल कर रहे थे, जो हमने ऑक्सीजन इनहेल की थी वो ब्लड से मिक्स हो गई, इसका मतलब क्या हो गया? ब्लड जो है वो प्योर हो चुका है। अब जो प्योर ब्लड है, जो साफ ब्लड है, वो कहाँ जाएगा? इस लेफ्ट एट्रियम में आता है। ब्लड मूवमेंट कैसे कर रहा है? ऐसे आया यहाँ से लंग से, जब लंग में प्योर हो गया फिर लेफ्ट एट्रियम में जा रहा है। लेफ्ट एट्रियम से वो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से जाएगा एओर्टा में, और एओर्टा के बाद पूरी बॉडी में जो है वो ब्लड सर्कुलेट होगा, प्योर ब्लड। और फिर ऐसे ही आएगा, फिर वापस इम्प्योर ब्लड होगा, फिर वापस एंट्री करेगा, प्योर होगा, फिर ऐसी सर्कुलेशन जो है वो चलती रहती है। उम्मीद है आपको सर्कुलेटरी सिस्टम समझ आया होगा। अब कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। हमारी बॉडी में जो ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स मतलब जैसे ब्लड वगैरह फ्लो कर रहा है, पाइप कह सकते हो, जैसे ब्लड फ्लो कर रहे हैं। एक आर्टरीज मेन है, वेन्स होती हैं, कैपिलरीज होती हैं। आर्टरीज हमेशा क्या कहती हैं? आर्टरीज जो भी हमारे ब्लड में आर्टरी है ना, वो क्या कर रही है कि प्योर ब्लड यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, इनमें किस तरह की वॉल वगैरह नहीं होती है। अगर हम वेन्स की बात करेंगे ना, तो वेन्स क्या करती हैं? इम्प्योर ब्लड यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं। और कैपिलरीज की बात है, कैपिलरीज क्या है? कई सारे ब्लड वेसल्स का नेटवर्क सब बना हुआ है, जहाँ पर क्या हो रहा है, गैसेस एक्सचेंज हो रही है, मटेरियल वगैरह एक्सचेंज हो रहा है। जैसे मैंने आपको कहा था यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन एक्सचेंज हो रही है ना, तो क्योंकि सी ओ टू ब्लड से बाहर निकल रही है, ऑक्सीजन एंट्री कर रहा है, वो कैपिलरीज वगैरह होते हैं, उसके कारण सब कुछ फंडा वगैरह वो चल रहा होता है। आर्टरीज हमेशा प्योर ब्लड कैरी कर रही है, वेन्स हमेशा इम्प्योर ब्लड कैरी कर रही हैं। पूरी बॉडी में सब कुछ ऐसे चल रहा है, बट एक एक्सेप्शनल केस आता है, वो कौन सा? वो यहाँ पे आते हैं। यहाँ से जो ब्लड जा रहा है, हमने देखा था यहाँ पे इम्प्योर ब्लड आ रहा था, इम्प्योर ब्लड यहाँ पे जा रहा था। अब यहाँ पे एक आर्टरी होती है, उसको हम बोलते हैं पुल्मोनरी आर्टरी। आर्टरी हमेशा क्या करती है? आर्टरी हमेशा हमने कहा प्योर ब्लड कैरी कर रही है, बट ये अकेला ऐसा केस है जहाँ पे आर्टरी जो है वो इम्प्योर ब्लड कैरी कर रही है। और इस आर्टरी को हम कहते हैं, इस आर्टरी को हम कहते हैं पुल्मोनरी।
यानी कि जहाँ पे भी पुल्मोनरी वर्ड आ जाएगा वहाँ पे सिस्टम पूरा अलग हो जाएगा। आगे एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं। यहाँ पे क्या था, ब्लड प्यूरिफाई हो गया था, ब्लड प्यूरिफाई होने के बाद लेफ्ट एट्रियम में जा रहा था, बट यहाँ पे जो वॉल्व उसको ले जा रही थी, जो पाइप उसको ले जा रही थी, वो कौन सी थी, वो पुल्मोनरी वेन थी। अब यहाँ पे क्या हो गया, पुल्मोनरी वेन फिर से आ गई है। वेन्स क्या करती थी हमेशा, इम्प्योर ब्लड कैरी कर रहे थे, बट इस सिचुएशन में वेन क्या कर रही है, वेन प्योर ब्लड कैरी कर रही है। मतलब हर जगह artery pure blood, vein impure blood, but जब पुल्मोनरी आ गया ना तो सारा फंडा रिवर्स हो जाएगा, अपोजिट केस बन जाएगा, बस बाकी सब कुछ सेम टू सेम रहने वाला है। क्लियर हो गया। ये जो राइट एट्रियम है और राइट वेंट्रिकल है, इनके बीच में वॉल्व रहती है। उस वॉल्व, क्योंकि वॉल्व हो गई तभी तो उस वॉल्व से आ रहा है ना, वन वे वॉल्व होती है कि वापस खून पीछे ना जाए, ढक्कन टाइप का है, इसे ढक्कन ये है ऐसे है, नीचे का ब्लड आता जाएगा आराम से, ठीक है, इस तरह से रहते हैं। तो इसको वॉल्व को ट्राइकुस्पिड वॉल्व कहते हैं, और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच होती है उसको बाइकुस्पिड वॉल्व कहते हैं। इसका एक नाम और भी होता है, वो अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। ट्राइकुस्पिड वॉल्व, बाइकुस्पिड वॉल्व आपके पास आ गए यहाँ पे। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, ये आपको सब कुछ समझ आ गया। अब हमारी बॉडी में आर्टरीज के बारे में बात करें, सबसे बड़ी आर्टरी कौन सी है, वो एओर्टा रहती है। एओर्टा जो है वो सबसे बड़ी आर्टरी रहती है, और सबसे बड़ी वेन कौन सी है, वो इन्फीरियर वेना कावा है, ठीक है। अब ब्लड जब एओर्टा से आया था ना, वो कुछ पोर्शन ऊपर की तरफ ब्लड जा रहा है, कुछ पोर्शन बॉडी में नीचे की तरफ जा रहा है ना, तो वो सारा कौन सा कर रहा है, एओर्टा जो कैरी कर रहा है। सबसे बड़ी आर्टरी कौन सी है, एओर्टा, और सबसे बड़ी वेन कौन सी है, इन्फीरियर वेना कावा। इतना समझ आ गया होगा। अगर हम हार्ट के मसल की बात करें तो कार्डियक मसल कहते हैं, इतना तो पता है हार्ट से रिलेटेड जो भी चीज़ों की कार्डियो कार्डियक हम लेके चलते हैं। हार्ट बीट की बात करें, नॉर्मल जो है वो 70 से 72 बीट्स पर मिनट चलता है। हमारे ह्यूमन बीइंग की हार्ट बीट की बात करें, एवरेज हेल्दी पर्सन की बात करें। ब्लड सर्कुलेशन की बात करें, जो हमने पूरा सिस्टम पढ़ा, इसकी डिस्कवरी किसने की थी, विलियम हार्वे जो है उन्होंने ब्लड सर्कुलेशन डिस्कवरी की थी। अब बीपी आपने सुना होगा ब्लड प्रेशर के बारे में, है ना। अब यहाँ पे अगर हम बात करें ब्लड सिस्टम की बात करें, अब ह्यूमन हार्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, सिकुड़ता है, फिर रिलैक्स करता है। जब वो कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि प्रेशर बढ़ाना है ना ब्लड ने, कि बार ब्लड को भेजना तो प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, कि बार रिलैक्स होगा। जब वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, जब वो प्रेशर बढ़ा रहा है, उस टाइम क्या होता है, जब वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है हमारा ह्यूमन हार्ट, तब हम उस टाइम को क्या बोलते हैं, उस पीरियड को क्या बोलते हैं, सिस्टोलिक प्रेशर। तब जो प्रेशर होता है उसको, उसको बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। और तब प्रेशर कितना होता है, 120 एम एम ऑफ मरकरी। मतलब एक अगर वो लोग पाइप के लोग जो जिसे मेजर करते हैं मैनोमीटर वगैरह, उस मैनोमीटर में मरकरी पड़ा हो तो 120 एम एम तक ऊपर उठ जाएगा, इतना उसका प्रेशर होता है। अगर हम कॉन्ट्रैक्ट करने की बात करें तो सिस्टोलिक प्रेशर की बात करते हैं। और जब सिस्टोलिक प्रेशर हमारे ह्यूमन हार्ट की बात करें, उसके लब डब वाली आवाज़, हम बोलते हैं धक धक, वो धक धक नहीं होता, वो लब डब होता है, लब डब वाली आवाज़ आती है। तो लब वाली आवाज़ कब आती है, जब प्रेशर ज़्यादा होता है, यानी कि जब सिस्टोलिक प्रेशर हो रहा होगा 120 एम एम हो रहा होगा, तब आवाज़ लब वाली आती है। और जब ह्यूमन हार्ट रिलैक्स हो रहा है, जब रिलैक्स हो रहा है इसका मतलब क्या है, प्रेशर कम हो गया है, तब प्रेशर कितना होता है, 80 एम एम ऑफ मर्करी, एक हेल्दी पर्सन की बात करेंगे। और इस मूवमेंट को बोलते हैं डायस्टोलिक मूवमेंट या फिर डायस्टोलिक प्रेशर बोलो। और तब आवाज़ कौन सी आती है, डब, एक बार लब फिर डब, लब डब, इस तरह से आवाज़ आती रहती है। और लब डब आवाज़ आ रही है, स्टेथोस्कोप से सुनोगे इसका मतलब ठीक हो, अगर लब डब कोई साउंड नहीं है इसका मतलब थोड़ी सी प्रॉब्लम वगैरह चल रही है।
ये सारा क्लियर हो गया। अब तभी आप कहते हो ना वन ट्वेंटी, एक सौ बीस बटे अस्सी बोलते हो ना, ब्लड प्रेशर कितना है, एक सौ बीस बटे अस्सी तो नॉर्मल वगैरह है। हालांकि आज के टाइम में ये वन फोर्टी बाई नाइन्टी इस तरह से पहुंच गया हुआ, बट बुक्स में भी ये रहता है, हम भी ये मान के चलेंगे। कॉन्ट्रैक्ट करने की बात करें और रिलैक्स करने की बात करें। ह्यूमन हार्ट में चार चैम्बर हो गया। बर्ड्स की बात करें, मैमल्स की बात करें, इनमें भी चार चैम्बर होते हैं। एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स, मैक्सिमम एम्फीबियंस और मैक्सिमम रेप्टाइल्स के केस में क्या होता है, उनका हार्ट जो तीन चैम्बर वाला रहता है। क्लियर हो गया। फिशेस की बात करें, फिशेस में सिर्फ दो ही चैम्बर वाला हार्ट रहता है उनका। क्लियर हो गया। अगर किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ गया है हम बोलते हैं हाइपरटेंशन हो गया है। किसी का ब्लड प्रेशर कम हो गया है हम बोलते हैं हाइपोटेंशन हो गया है। और ब्लड प्रेशर को मेजर किससे करते हैं, ब्लड प्रेशर को हम स्फाइगोमैनोमीटर से मेजर करते हैं। इतना भी आप सभी को क्लियर हो रहा होगा, समझ आ रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे लास्ट में थोड़ा सा क्वेश्चन मैं आपसे और डिस्कस कर लेता हूँ और आपको बताना चाहूँगा हमारे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं सभी Jklatestinfo के नाम से हैं, आप जाके आप जाके वहाँ पे विजिट वगैरह कर सकते हो और कभी भी ज्वाइन वगैरह करना होगा टेलीग्राम वगैरह वो भी ज्वाइन कर सकते हो। और फिर से बोलूँगा अभी तक ये चैनल विजिट नहीं किया पॉजिटिव वाइब्स वाला तो जाके विजिट ज़रूर करना। इसका जो Instagram हैंडल है वो पॉजिटिव वाइब्स टू के नाम से आप जाके सर्च भी कर सकते हो। अभी यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं, आपने सुना होगा स्टंट पड़ता है ह्यूमन, किसी का दिल में स्टंट वगैरह पड़ता है, आप इमेज दिख भी रही होगी। वो स्टंट होता है कि एक्चुअल में इस तरह की ब्लड वैसे आपके पास पाइप वगैरह है, ठीक है। अगर ब्लड सब कुछ ठीक है, सब कुछ ओके, तो ब्लड ईजिली फ्लो यहाँ से करेगा। किस तरह से फैटी फूड खा रहे हो या ऐसे वैसे आपकी बॉडी में कुछ हो रहा है, अगर ये पाइप जो है ना इस तरह से, से यहाँ पे कुछ ना कुछ मांस बनता जाएगा, मान के चलो, ठीक है, जैसे मांस बनता जा रहा है, फैट वगैरह बनता जा रहा है, यहाँ पे हेल्दी फूड नहीं खा रहे हो या किसी तरह की बीमारी वगैरह हो गई, जब ब्लड जब मूव कर रहा है उसको रुकावट होगी। अगर इस तरह से पूरी तरह से बंद होगी ना तो बैक प्रेशर बनेगा, पाइप फटने के चांस होते हैं, आपको अटैक आ सकता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए स्टंट डाला जाता है। स्टंट क्या करता है, इस वाले को और इसको अपनी पोजीशन में रहने देता है, वो यहाँ पे बीच में जाली की तरह बन जाता है और ब्लड इजीली फ्लो कर रहा है, तो स्टेंट वगैरह पड़ता है जो चेंज भी करवाना पड़ता है। खैर वो बात की बातें हैं। बाकी आपको जो ब्लड है और Circulatory System है इसमें किसी भी तरह का डाउट है वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। आपको कुछ लगता है कि यहाँ पे कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट है जो मैं नहीं बता पाया या मैंने नहीं बताया, वो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना और वीडियो शेयर ज़रूर करना अगर अच्छी लगे तो। बाकी नेक्स्ट वीडियो जो फिलहाल इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड होगी, कुछ अलग वीडियो भी चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। थैंक यू, जय हिंद।